दोस्तों, यदि आप एक छोटा व्यापार करते हैं, आप ठेली लगाते हैं, आप रेहड़ी पटरी पर काम करते हैं और आप उस काम को या तो स्टार्ट करना चाहते हैं या उस काम को बढ़ाना चाहते हैं, लेकिन आपके पास पूंजी नहीं है, आपके पास पैसे नहीं है, तो इसके लिए सरकार एक स्कीम चलाती है जिसका नाम है प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना। इस स्कीम के तहत दोस्तों आप दस हज़ार रुपये से लेकर पचास हज़ार रुपये तक का छोटा लोन ले सकते हैं और उस लोन में आपको कम से कम ब्याज दर लगेगा, साथ साथ लगभग पंद्रह परसेंट आपको सब्सिडी भी वहां पर मिलती है। तो इस लोन को कैसे आवेदन करना होता है और कैसे आप घर बैठे खुद से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, कैसे आप इस लोन को लेकर के अपने बिजनेस को बढ़ा सकते हैं या स्टार्ट कर सकते हैं, हम बताने वाले हैं। मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये बड़े लोगों के लिए लोन नहीं है, ये सिर्फ उन लोगों के लिए लोन है जो ठिलिया लगाकर काम करते हैं, जो ठिलिया पर सब्जी बेचते हैं या जो बतासे बेचने का काम करते हैं, जिसे पानी पूरी बोलते हैं, मगर मतलब छोटे काम जो लगभग पचास हज़ार के अंदर स्टार्ट हो जाते हैं, उन कामों के लिए है। जो डेली दिहाड़ी पर काम करते हैं उन लोगों के लिए बिजनेस स्टार्ट करने के लिए या बढ़ाने के लिए लोन दिया जाता है। तो आपको क्लियर हो गया होगा कौन लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो आवेदन कैसे करना वो आज हम इस वीडियो में आपको सिखाने वाले हैं। तो आपको पूरा वीडियो देखना होगा जिससे आप घर बैठे आवेदन कर सकें। मैंने दोस्तों ये स्कीम कोरोना काल में काल में स्टार्ट की गई थी, जब बहुत लोगों को दिक्कतें हुई थी, तब से स्कीम अभी भी चल रही, तो आप इसके लिए आवेदन अभी भी कर सकते हैं। तो चलो पूरा डिटेल के लिए सरकार ने इसका पीएम स्वनिधि योजना का एक पोर्टल भी लॉन्च किया है, जहां से आप खुद आवेदन कर पाएंगे। आवेदन करने के बाद अपना स्टेटस चेक कर पाएंगे और लोन वगैरह का सारा डिटेल वहां से मिलेगा। हम आपको आवेदन करके आपको दिखा देते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले पीएम स्वनिधि योजना का जो ऑफिशियल पोर्टल सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया उस पर हम आते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं पोर्टल पूरा आप डिज़ाइन किया गया है और यहाँ पर बहुत प्रकार के लोन के लिए आवेदन किया जा सकता है। जैसे कि अगर आप दस हज़ार तक का लोन लेना चाहते हैं तो दस के ऋण के लिए आवेदन, अगर बीस के लिए ले, लेना चाहते हैं तो बीस के ऋण और पचास के। तो जिस प्रकार का आप लोन लेना चाहते हैं उसी पर क्लिक करके आपको आवेदन करना होगा। लेकिन आवेदन करने से पहले हम कुछ आपको डिटेल बताना चाहेंगे। यहाँ पर जैसा कि देख सकते हैं, यहाँ पर तीन चरण में अलग अलग लोन दिया जाता है, प्रथम ऋण, द्वितीय और तृतीय। कुल आवेदन प्रथम चरण के लगभग छिहत्तर लाख लोगों ने किया, उसमें तिरसठ लाख लोगों को ऋण मिला भी, और ये सारा डिटेल यहाँ डेटा दिया गया है। और आपके मन में जो भी सवाल हैं उसको समझने के लिए अक्सर पूछे जाने वाले सवाल अंग्रेजी और हिंदी दोनों माध्यम में दिए हैं। तो आपका जो भी हिंदी अंग्रेजी, अगर हिंदी में पढ़ना चाहते हो तो हिंदी पर क्लिक करेंगे। हिंदी पर क्लिक करते आपसे संबंधित सारे यहाँ पर जितने भी आपसे संबंधित प्रश्न हैं आपके मन में वो सब आ जाते हैं। जैसे कि स्कीम क्या है, स्कीम के औचित्य क्या है, स्कीम के क्या उद्देश्य हैं, स्कीम की मुख्य विशेषताएं क्या है, देख सकते हैं। विशेषता की अगर हम बात कर लें दोस्तों, दस हज़ार तक की प्रारंभिक काम करने लायक पूंजी, समय पर या समय से पहले अदायगी करने पर सात प्रतिशत की दर से ब्याज सब्सिडी, डिजिटल लेन देन पर मासिक नकदी वापसी। लाभार्थी के लिए क्या डिटेल यहाँ दी गई है, जैसे कि आपका क्वेश्चन हो सकता है शुरुआत में कार्य करने के लिए कितनी पूंजी ऋण की राशि दी जाएगी, तो आपको दस हज़ार रुपये तक दिया जाएगा। मेरे पास सर्टिफिकेट ऑफ वेंडिंग पहचान पत्र नहीं है वगैरह, जो भी आपके क्वेश्चन बनते हैं वो सभी इन यहाँ पर कवर किए गए हैं। आज हम जो बात करेंगे आपके सामने उसको बात करेंगे कैसे आवेदन करना है। तो तो दोस्तों यहाँ पर आप टेन के, ट्वेंटी या फिफ्टी के के अलावा जो एल ओ आर सह ऋण आवेदन करें, इस पर आप क्लिक करना ज़्यादा उचित रहेगा। आपको इसी पर क्लिक करना है। अब दोस्तों आपको अपना एक मोबाइल नंबर डाल करके और कैप्चा डालकर ओ टी पी का अनुरोध करें पर क्लिक करना है। अब दोस्तों आपके मोबाइल पर एक ओ टी पी भेजा गया है, उसे डाल करके ओ टी पी सत्यापित करें पर क्लिक करना है। अब दोस्तों आपके सामने ऐसा पेज खुलेगा। यहाँ पर आपको आ, क्या आपके पास आधार कार्ड है तो आपको वहाँ पर क्लिक मिलेगा पहले से। इसके बाद आपको सी और डी दो ऑप्शन मिलते हैं। तो पहले दोस्तों ऑप्शन का मतलब ये है कि आपने दुकान पहले से खोल दी है और कभी नगरपालिका या जहाँ पर भी आप अपनी दुकान खोलते हैं वहाँ पर सर्वे वगैरह किया गया होगा और उसके बाद आपने दुकान खोली है और आपको किसी प्रकार का सर्टिफिकेट नहीं मिला है, तो पहला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। अगर आपके पास सर्टिफिकेट जारी किया गया है तो आपको सेकेंड करना है, तो मैं पहला ही सिलेक्ट करूंगा। अब दोस्तों आपका सेकेंड नंबर पर आ जाता है, विक्रेता श्रेणी की जांच करें का स्टेप देखिए पूरा हो चुका है। सेकेंड आवेदन पत्र भरें का आपका स्टेट चालू हो चुका है। यहाँ पर आपका पहले से मोबाइल नंबर दर्ज होगा। अब आपको नीचे आना है, आधार क्रमांक, आपको अपना आधार कार्ड संख्या डालना है। इसके बाद एक कैप्चा डालकर ओटीपी से सत्यापित करें का ऑप्शन दिखता है। एक बायोमेट्रिक से सत्यापित करें तो आप ओटीपी से ज़्यादा बेस्ट रहेगा। अगर आपके आधार पर मोबाइल नंबर लिंक है तो इसी पर क्लिक करना होगा। तो आधार सत्यापन देखिए आपका हो चुका है, आधार विवरण सत्यापित किया गया है, कृपया ऋण आवेदन पत्र भरें। अब आपको दोस्तों यूएलबी जानकारी आपको भरनी है, जैसे कि आपका राज्य क्या है, आपका जिला क्या है, यूएलबी का नाम क्या है, वार्ड का नाम क्या है और वार्ड नंबर क्या है। ये भरने के बाद व्यक्तिगत जानकारी भरनी है। मेंबर ऑफ सीआईजी नहीं, अगर आप मेंबर ऑफ सीआईजी हैं तो आपको यस करना है। मेंबर ऑफ जेएलजी है तो आपको यस करना, नहीं तो नहीं पर क्लिक रहने देना है। आपके आधार कार्ड से आपका डेटा उठा लिया जाएगा, जैसे कि आपका नाम आ जाएगा, आपको अपने पिता का नाम यहाँ भरना होगा, जन्मतिथि आ जाएगी, वैवाहिक स्थिति आपको चुननी होगी। आपने जो मोबाइल नंबर डाला है वो आपको यहाँ दिखाई देगा। इसके बाद आपको लिंक सेलेक्ट करना है और सामाजिक श्रेणी जनरल O B S C S T क्या है वो सिलेक्ट करना है। अगर आप विकलांग हैं तो आपको यस करना है, अल्पसंख्यक हैं तो यस करना है, नहीं तो आपको नहीं पर क्लिक रहने देना है। इसी दस्तावेज आठ टोकन नंबर ऑलरेडी जनरेटेड है, आपको यहाँ पर वोटर आईडी कार्ड नंबर आपको डालना होगा। क्या आपका परिवार है, परिवार का अर्थ है पति पत्नी और अविवाहित बच्चे। परिवार में अगर आपका ये है तो आप परिवार में कितने सदस्य हैं वो चुन लेना है, यहाँ पर देख सकते हैं।
तो आपका पूरा पता भर जाएगा। इसके बाद वेंडिंग गतिविधि, गतिविधि का नाम आप क्या करते हैं, fast food and food item बेचते हैं, किचन आइटम बेचते हैं, ब्यूटी एंड फैशन एक्सेसरीज बेचते हैं, जो भी करते हो। अगर आप कुछ भी इसके अलावा तो अदर पर आप क्लिक करेंगे। वेंडिंग का स्थान कहाँ, फिक्स्ड लोकेशन है या आप ठेली वगैरह लगाते हैं, इधर उधर घूम कर सामान बेचते हैं। वेंडिंग की अवधि कब से ये काम कर रहे हैं, लंबित दिन, सभी दिन आप ये काम करते हैं, सोमवार मंगल दिनों के नाम दिए वो आप भरना है। वेंडिंग का समय कब से कब तक काम करते हैं, वेंडिंग स्थान या क्षेत्र पूरा डिटेल डालना है आपका, पिन कोड सहित डिटेल। इसके बाद आपको नीचे आना है। विक्रेता के रूप में प्रमाण कम से कम एक भरा होना आवश्यक है। दस्तावेज, lockdown के दौरान एक बार सहायता प्राप्त करने का प्रमाण अगर आपको मिला है तो ये आपको कुछ क्वेश्चन आंसर दिए हैं, इतने आपने भरिएगा। औसत मासिक बिक्री आप कितने रुपए की कर लेते हैं। इसके बाद आपको एक बैंक खाता यहाँ पर देना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जब नीचे आते हैं बैंक खाता चुने, जो भी बैंक हो वो आपको चुनना है, आईएफएससी कोड डालना है, शाखा डालना है, खाता क्रमांक डालना है। डिजिटल भुगतान अगर आप करते हैं तो हाँ करना है, आपको ज़रूर यहाँ पर हाँ पर ही क्लिक करना है क्योंकि आपको बहुत सारे बेनिफिट मिलेंगे। एकाधिक पीवी की संख्या क्या है वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। मौजूदा ऋण अगर आपके पास कोई है तो वो सिलेक्ट करना है। आवश्यक ऋण आपको कितना लेना है, देखिए फर्स्ट सावधि ऋण जो आपको 12 महीने के लिए, के लिए वो कितना लेना है तो आप यहाँ पर दस हज़ार रुपये भर सकते हैं, आ, मिलेगा। इसके बाद सेकेंड स्थिति में आपको बीस हज़ार जो कि अठारह महीने के लिए और थर्ड अवधि में आपको छत्तीस महीने के लिए पचास हज़ार रुपये लोन मिलेगा। तो ये स्टेप बाय स्टेप मिलेगा, जब आप एक लोन चुका देंगे तब दूसरा लोन मिलेगा। इसके बाद दोस्तों आपको उद्देश्य भरना, ऋण उद्देश्य क्यों आप ले, लोन ले रहे, कार्यशील पूंजी, व्यापार बढ़ाना है, संपत्ति की खरीद के लिए। सारा डिटेल भरने के बाद प्रॉपर आपको सहजे पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आपको यहाँ पर अपने आवेदक का फोटो अपलोड यहाँ पर देखिए क्लिक हो चुका है। यूएलबी के अनुरोध पत्र, जो आपने एक यूएलबी पत्र भरा उसको यहाँ पर अपलोड करना है। इसके बाद प्रस्तुत पर क्लिक करना है। अब दोस्तों आपको देख सकते हैं दस्तावेज अपलोड करने का ऑप्शन खुल चुका है। बाजार में अपना आवेदन जमा करें, अपना आवेदन अपने पसंदीदा ऋणदाता को भेजें, ये देख सकते हैं। दो प्रकार के यहाँ पर ऑप्शन मिलेंगे। दस्तावेज अपलोड हो गए, आपको आवेदन जमा करने का ऑप्शन आ गया। बाजार में अपना आवेदन जमा करें, आप अपने आसपास क्षेत्र सभी उधारदाताओं के लिए दृश्यमान है। जो दोस्तों आपके यहाँ ऋण वगैरह देते हैं उनको आप सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि अपना यहाँ पर डिटेल सारा आ जाएगा और अपना आवेदन अपने पसंदीदा ऋणदाता को भेजें, ये भी सिलेक्ट कर सकते हैं, जिसमें कि आपको सारी बैंकें आ जाएंगी और अपने जिस बैंक से आप लोन लेना चाहते हैं उसको यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद सब यूएलबी यूजर्स को चुनें, आपका सब यूएलबी चुनना होगा। इसके बाद सहमति देखकर आपको नीचे आना है, सारी डिटेल आपको पढ़ लेनी बहुत ध्यानपूर्वक। इसके बाद सहजे पर क्लिक करके प्रस्तुत करें पर क्लिक कर देना है, जिससे आपका फाइनल जो एप्लीकेशन है वो भरकर भेज दिया जाएगा। और आपको ऋण के लिए दोस्तों यहाँ पर आपको फ़ोन कॉल आता है, आपको बताया जाएगा कि आपके ऋण स्वीकृत हो गया है, आप आइएगा, फॉर्मेलिटी अदा करिएगा और इसके बाद कुछ फॉर्मेलिटीज होती है, डॉक्यूमेंट्स वगैरह, और आपको ऋण दे दिया जाता है। आपको ऋण चुकाने का तरीका भी वहीं पर बताया जाता है, सारी डिटेल वहाँ बताई जाती है। मुझे ये फॉर्म नहीं भरना था तो मैं यहाँ फाइनल सबमिट नहीं करूँगा। तो ऐसे आप पीएम स्वनिधि योजना के लिए दस हज़ार रुपये से लेकर के पचास हज़ार तक का लोन ले सकते हैं। तो दोस्तों ये जानकारी या वीडियो आपको हमारा कैसा लगा ज़रूर बताएं, वीडियो को लाइक से ज़रूर कर दें। कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैं आशा करता हूं कि आपको हो सकता है यूएलबी वगैरह में कुछ प्रॉब्लम मिली होगी, लेकिन मैं बता दूं कि अगर आपके पास कोई सर्टिफिकेट नहीं है, आप पहली बार काम स्टार्ट कर रहे हैं, तो मैंने जो ऑप्शन बताया उसको आप आसानी से कर सकते हैं। अगर आप ग्राम पंचायत लेवल पर या आप बात करें नगर पालिका में अगर रेडी पटरी लगा रहे तो आप वहाँ नगर पालिका से जाकर अपना एक सर्टिफिकेट भी बनवा सकते हैं, उसको यहाँ अपलोड कर सकते हैं। तो मैं आशा करता हूँ कि आवेदन आपको पूरा समझ में आया होगा और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करके जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, इससे आपको ऐसी वीडियो लगातार मिलती रहे। Thanks for watching.